नमस्कार दोस्तों, आप सभी PF मेंबर्स के लिए PF की एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी लेके आ चुका हूं। जी हाँ दोस्तों, आज की इस बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व कर दी गई है, तो जिसके बारे में कंप्लीट Video आप सभी PF मेंबर्स को देने वाला हूं, जानकारी देने वाला हूं। चलिए फटाफट शुरू करते हैं इस Video को। तो यहाँ पर हम इस वक्त PF की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं। अब देखिए दोस्तों, लगभग पिछले चार से पाँच दिनों से PF में एक बहुत ही बड़ा एरर चल रहा था, जिसका स्क्रीनशॉट आप लोग देख सकते हो। दिक्कत क्या आ रही थी, जैसे हम यहाँ पर यूएन पासवर्ड डाल के, कैप्चा डाल के सिंपली साइन इन पर क्लिक कर रहे थे, तो यहाँ पर login हो ही नहीं रहा था। यहाँ पर आप देखिए, जैसे ही हम साइन इन पर क्लिक कर रहे थे तो login हो ही नहीं रहा था, आगे नहीं बढ़ रहा था। ये एरर सभी PF मेंबर्स के सामने आ जा रहा था और इसकी वजह से PF मेंबर्स काफ़ी ज़्यादा परेशान हो चुके थे। लेकिन आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, बड़ी खुशखबरी है क्योंकि फाइनली EPFO द्वारा ये एरर अब ठीक कर दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, गुड न्यूज़ है आप सभी लोगों के लिए, EPFO द्वारा अब ये एरर ठीक कर दिया गया है। आप सभी PF मेंबर्स अपने PF में कोई सा भी काम कर सकते हैं क्योंकि अब ये एरर नहीं आ रहा है। भाई आज सुबह ही मैंने Video डाली थी जिसमें मैंने आप लोगों को तरीका बताया था कौन सा काम करना है, और शायद आप लोगों ने वो काम किया और ये एरर EPFO द्वारा फाइनली अब ठीक कर दिया गया है। लेकिन बिना प्रूफ के तो मैं कोई बात करता नहीं, तो पहले मैं आप लोगों को सिंपली यहाँ पर यूएन पासवर्ड कैप्चा डाल के login करके दिखाता हूँ कि क्या आप login हो रहा है या एरर आ रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो सारी डिटेल्स मैंने यहाँ पर फिल कर दी है। अब हमें सिंपली यहाँ पर साइन इन पर क्लिक करना है। चलिए मैं साइन इन पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो साइन पर क्लिक करते ही अब वो एरर नहीं आया। यहाँ पर जो हमारे मोबाइल नंबर पर OTP जाता है वो यहाँ पर OTP भी जा चुका है और यहाँ पर हम सिंपली OTP fill करके सबमिट पर क्लिक करेंगे तो login भी हो जाएगा। जी हाँ, बहुत ही बड़ी खुशखबरी है आप सभी PF मेंबर्स के लिए। बिना प्रूफ के मैं कोई बात नहीं करता, आप लोग लाइव देखिए, OTP यहाँ पर जा चुका है, टाइम भी आप देख लो भाई, सब कुछ मतलब अब प्रॉपर तरीके से काम कर रहा है। ठीक है भैया, बहुत ही बड़ी खुशखबरी है आप सभी PF मेंबर्स के लिए, गुड न्यूज़ है। तो मैंने आपको सबसे पहले इन्फॉर्म किया, तो इसके लिए Video को लाइक जरूर करना और शेयर जरूर करना, क्योंकि ज़्यादा लोग जो परेशान थे उन्हें पता चले कि अब जो ये एरर है ठीक हो चुका है। तो समझ आया आप लोगों को? तो जाइए फटाफट अपने PF का काम करिए, क्योंकि कोई पता नहीं भैया कब दोबारा प्रॉब्लम आ जाए, ठीक है ना।